Hello students, welcome to my YouTube channel Home Education. Today I am going to explain the third part of the lesson The Third Level from VISTAS book class 12 CBSE board. So are you ready? Listen this explanation very carefully and attentively. तो आइए शुरू करते हैं। The clerk figured the fare. Clerk ने जो टिकट देता है रेलवे डिपार्टमेंट में, जो टिकट देता है, जो क्लर्क है, उसने किराए का हिसाब किया। He glanced at my fancy hat band. उसने मेरे फैंसी यानी खूबसूरत से हैट बैंड को देखा, जो हैट में लगा हुआ बंधन होता है उसको देखा। But he figured the fare, लेकिन उसने किराए का हिसाब किया। And I had enough for two coach ticket one way, और मेरे पास पर्याप्त पैसा था कि मैं एक तरफ का दो लोगों का टिकट तो ले ही सकता था। But when I counted out the money and looked up, लेकिन जब मैंने पैसा गिना और ऊपर देखा, the clerk was staring at me, clerk मुझे घूर रहा था। He nodded at the bills, उसने पैसा देखकर अपना सर हिलाया। That ain't money mister, he said, श्रीमान ये पैसा पैसा नहीं है। यानी क्लर्क ने जो है चार्ली के मनी को देखकर कहा, श्रीमान ये पैसा पैसा नहीं है। And if you are trying to skin me you won't get very far. और क्लर्क ने यह भी कहा कि अगर तुम मुझे धोखा देने की कोशिश कर रहे हो तो तुम बहुत दूर नहीं जा पाओगे। And he glance at the cash drawer beside him, और उसने अपने बगल में ही बने हुए ड्रावर में रखे हुए कैश पर नज़र डाली। Of course the money was old style bills, वास्तव में वो पैसा पुराने ज़माने का पैसा था। Half again as big as the money we use nowadays, वो पैसा जो पैसा आजकल हम लोग यूज करते हैं उस पैसे से डेढ़ गुना बड़ा था। <clears throat> एंड डिफरेंट लुकिंग, और वो अलग दिख रहा था। I turned away and got out fast, मैं वहाँ से मुड़ा और जल्दी से बाहर निकल गया। There is nothing nice about jail even in 1894। Writer कहता है कि जेल जाना अच्छी बात नहीं होती है, और वो भी अट्ठारह सौ चौरानवे में, ये तो और अच्छी बात नहीं होगी। तो आइए अब आगे देखते हैं क्या हुआ।
And that was that और इसके बाद ये हुआ। I left the same way I came I left the same way I came I suppose मैंने वही रास्ता छोड़ दिया जिस रास्ते से आया था, मैं मानता हूँ। Next day during lunch hour अगले दिन लंच के समय, दोपहर के भोजन के समय I drew three hundred dollars out of the bank nearly all we had हमने बैंक से थ्री हंड्रेड डॉलर्स निकाल लिए, लगभग उतने ही पैसे मेरे पास थे ही। And bought old style currency that really worried my psychiatrist friend और मैंने उन पैसों से पुराने ज़माने की नोट या करेंसी ख़रीद लिया, जो मेरे मनोचिकित्सक मित्र को परेशान कर दिया। याद रहे, यहाँ पर जो राइटर का मित्र है, मनोचिकित्सक फ्रेंड, ये सिर्फ काल्पनिक कैरेक्टर है, ये हकीकत में कोई कैरेक्टर नहीं है। You can buy old money at almost any coin dealers आप किसी भी कॉइन डीलर्स से या पैसा बेचने वाले से पैसा, पुराने ज़माने का पैसा खरीद सकते हैं। But you have to pay a premium लेकिन आपको प्रीमियम चुकाना पड़ता है। My three hundred dollars bought less than two hundred in old style bills मेरे थ्री थ्री हंड्रेड डॉलर्स जो थे, तीन सौ डॉलर्स थे, उससे मैंने दो लगभग पुराने ज़माने की दो सौ के समथिंग करेंसी मैंने पाया। यानी राइटर कहना चाहता है कि उसने थ्री हंड्रेड डॉलर्स से दो सौ रुपये के समथिंग पैसा प्राप्त किया, यानी कि ज़्यादा मनी खर्च करके कम मनी प्राप्त किया। बट I didn't care लेकिन मैं इसकी परवाह नहीं करता हूँ। Eggs were thirteen cents a dozen in eighteen ninety four क्योंकि अट्ठारह सौ चौरानवे में अंडे जो है थर्टीन सेंट्स में एक डोजन मिलते थे। यानी राइटर ये कहना चाहता है कि अगर मैंने ज़्यादा पैसा खर्च करके तीन सौ डॉलर खर्च करके दो सौ के समथिंग रुपया प्राप्त किया तो उसे कोई कष्ट नहीं है, क्योंकि वो दो सौ रुपया अट्ठारह सौ चौरानवे में उस दो सौ रुपये की वैल्यू अच्छी है, क्योंकि उन ज़माने में अट्ठारह सौ चौरानवे में थर्टीन सेंट्स में एक दर्जन अंडे मिल जाते थे। यानी कि उसे लगता है उसका कोई घाटा नहीं हुआ। <clears throat> But I have never again found the corridor that leads to the third level at Grand Central Station. लेकिन मैंने दोबारा वो गलियारा नहीं पाया जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे स्तर या तीसरे प्लेटफॉर्म पर ले जाता था। Although I have tried often enough, हालांकि मैंने अक्सर बहुत ज़्यादा प्रयास किया था। Louisa was pretty worried when I told her all this. Writer बोलता है कि मेरी पत्नी लुइजा बहुत ही ज़्यादा परेशान थी जब मैंने ये सब बात बताया। And didn't want me to look for the third level any more, और वो नहीं चाहती थी कि मैं और ज़्यादा थर्ड लेवल की तलाश करूं। And after a while I stopped, और थोड़ा समय के बाद मैंने ये, मैं रुक गया, मतलब मैंने जो है तलाश करना बंद कर दिया। I went back to my stamps, मैं अपने पुराने धंधे में लग गया, टिकट कलेक्टिंग वाले धंधे में लग गया, स्टाम्प कलेक्टिंग वाले धंधे में लग गया। But now we are both looking every weekend, लेकिन अब हम लोग हर हफ्ते थर्ड लेवल की तलाश कर रहे हैं। Because now we have proof that the third level is still there, क्योंकि अब हमारे पास सबूत है कि थर्ड लेवल अभी भी वहीं है। My friend Sam Wenner disappeared. Writer कहता है कि मेरा मेरा मित्र जो है सैम वेनर गायब हो गया। अब मैं आपको बता दूं, राइटर का मित्र जो सैम वेनर है वही मनोचिकित्सक है और वो गायब हो गया। आपको बता देना चाहता हूं कि सैम वेनर जो गायब हो गया यह एक काल्पनिक कैरेक्टर है और यह रियलिस्टिक कैरेक्टर नहीं है, ठीक है। नोबडी न्यू वेयर, कोई नहीं जानता कि वो कहाँ गया। But I but I sort of suspected because Sam's a city boy and I used to tell him about Galesburg. लेकिन मैं एक प्रकार से संदेह किया क्योंकि सैम एक सिटी का लड़का है, शहर का लड़का है, और मैं उसे गैल्सबर्ग के बारे में बताया करता था। I went to school there, मैंने उसको बताया कि मैं गैल्सबर्ग में स्कूल जाता था। And he always said he like the sound of the place, और वो हमेशा कहता था कि वह इस स्थान के बारे में सुनकर खुश होता था। And that is where he is all right, और वह वहीं पर हो, हो सकता है मिला जुला कर। इन 1894, वह अठारह सौ चौरानवे में चला गया। तो मैं आपको फिर से बता दूं कि जो राइटर का मित्र है मनोचिकित्सक जिसका नाम सैम है, वह एक काल्पनिक कैरेक्टर है।
आगे चलिए। Because one night fussing with my stamp collection, क्योंकि एक रात जब मैं स्टा स्टाम्प कलेक्शन में लगा था और कुछ बातचीत सुन रहा था, कुछ फसिंग सुन रहा था, और वो बातचीत क्या हो रही थी सुनिए। Well do you know what a first day cover is? हाँ, तो क्या आप जानते हैं कि पहले दिन का आवरण क्या होता है? वेन, आगे सुनिए, when a new stamp is issued, आगे क्या बात होती है, जब एक नया टिकट जारी किया जाता है, स्टाम्प कलेक्टर्स बाय सम, तो स्टाम्प कलेक्टर्स जो होते हैं वो उस नए टिकट को कुछ मात्रा में ख़रीद लेते हैं। <clears throat> कुछ मात्रा में ख़रीद लेते हैं। आगे चलिए। And use them to mail envelope to themselves on the very first day of sale, और उसके सेल होने के पहले ही दिन एक लिफाफे पर उसे चिपका करके ये लोग अपने ही एड्रेस पर उसे सेंड करते हैं। मैं आपको थोड़ा इसको और क्लेरिफाई कर दूं। ये जो टिकट कलेक्टर्स लोग होते हैं, जब नया स्टाम्प टिकट जारी होता है वो स्टाम्प टिकट को ख़रीद लेते हैं और उसे लिफाफे पे चिपका करके, लिफाफे में सादा पेपर रख करके अपने ही एड्रेस पर स्टाम्प कलेक्टर्स लोग उसे भेजते हैं, यानी वो खुद रख लेते हैं उसे एक निशानी के तौर पे। आगे सुनिए। And post mark proves the date, और जो उस पर पोस्ट मार्क होता है वो उससे डेट सिद्ध हो जाती है, क्योंकि जो नया टिकट जारी होता है उस पर डेट भी होती है, तो उससे डेट्स, पोस्ट मार्क जो होता है उससे डेट सिद्ध हो जाती है, तो डेट पता चल जाती है कि इस डेट को ये टिकट जारी हुआ था, उसे एक निशानी के तौर पे रख लेते हैं। The envelope is called a first day cover, तो ये जो लिफाफा है इसे पहले दिन का कवर कहते हैं, फर्स्ट डे कवर कहते हैं। They are never opened, ये लिफाफा कभी नहीं खोला जाता है। You just put blank paper in the envelope, आप सिर्फ ऐसे लिफाफे में या इस लिफाफे में एक सादा सा कागज़ रख सकते हैं। तो ऐसा स्टाम्प कलेक्टर्स लोग करते हैं। आगे क्या हुआ? That night among my oldest first day covers, writer कहता है कि उस रात मैं अपने फर्स्ट डे कवर्स में खोया हुआ था, यानी मैं अपना फर्स्ट डे कवर्स इधर उधर कर रहा था, ढूंढ रहा था। क्योंकि राइटर स्टाम्प कलेक्टिंग का काम करता है तो इसके पास फर्स्ट डे कवर बहुत सा होगा, नया टिकट जारी होता है तो बहुत सा इसने अपने ही एड्रेस पर स्टाम्प चिपका करके अपने ही एड्रेस पर लिख करके अपने पास रखा है। तो राइटर कह रहा है कि क्योंकि that night among my oldest first day covers, उस रात मैं अपने पुराने से पुराने फर्स्ट डे कवर्स को देख रहा था, I found one that should not have been there. तो मैंने एक फर्स्ट डे कवर पाया, यानी एक लिफाफा पाया जो वहाँ नहीं होना चाहिए था। बट there it was, लेकिन वह वहाँ था। It was there because someone had mailed it to my grandfather at his home in Galesburg. ये वहाँ था क्योंकि किसी ने इसे मेरे दादाजी को गेल्सबर्ग वाले घर पर मेल किया था, भेजा था। That is what the address on the envelope said, जैसा कि लिफाफे पर लिखे हुए एड्रेस से सिद्ध होता है। आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जैसा कि मैंने बताया कि ये लिफाफा किसने किसको भेजा होगा। ये लिफाफा जैसा कि जब नया टिकट जारी होता है तो टिकट कलेक्टर जो होते हैं, स्टाम्प कलेक्टर जो होते हैं, उसे ख़रीद कर अपने ही एड्रेस पर भेजते हैं। ठीक है, इससे सिद्ध होता है कि ये उस पर डेट होती है, इससे सिद्ध होता है, एक निशानी के तौर पे रखते हैं। तो आपको मैं बता दूँ, ये जो लिफाफा है या जो एड्रेस है गेल्सबर्ग का, इससे आप समझ सकते हैं कि ये स्टाम्प जो चिपकाया गया है ये चार्ली के द्वारा ही चिपकाया गया है और एड्रेस जो लिखा गया है वो चार्ली ने ही अपना एड्रेस लिखा है, अपना फेवरेट एड्रेस लिखा है गेल्सबर्ग का, ना कि किसी और ने, ना कि किसी और ने चार्ली को भेजा है। याद रहे, ये बात आप बहुत ध्यान से समझिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। And it had been there since July eighteen eighteen ninety four, और वहाँ, वह वहाँ पर 18 जुलाई अट्ठारह सौ चौरानवे से था, यानी कि उस पर जो डेट सिद्ध होती थी 18 जुलाई 1894, ऐसा the post mark showed that, ऐसा पोस्ट मार्क दर्शा रहा था। Yet I didn't remember it at all, फिर भी मुझे इसके बारे में याद नहीं आ रहा था। The stamp was a six cent, ये स्टाम्प की कीमत छः सेंट रही हो, है, रही होगी। Dull brown with a picture of President Garfield, ये थोड़ा इसका कलर डल हो गया था, भूरे कलर का, और इसमें रा-, राष्ट्रपति गारफील्ड की तस्वीर थी। Naturally when the envelope came to Granddad in the mail, स्वाभाविक रूप से जब यह लिफाफा मेल के द्वारा ग्रैंड डैड के पास आया, it went right into his collection and stayed there, तो ये लिफाफा उनके संग्रह में चला गया और वहीं पड़ा रहा। Till I took it out and opened it, तब तक पड़ा रहा जब तक मैंने इसे उठा नहीं लिया और इसे खोल नहीं दिया। <clears throat> आगे सुनिए। The paper inside was blank, was not blank, लेकिन इसके अंदर जो पेपर था वो खाली पेपर नहीं था। It read, इसमें पढ़ा जा सकता था, यानी इसमें कुछ लिखा था, और इसमें जो लिखा था वो आप अच्छी तरह समझ सकते हो, ये चार्ली ने ही लिखा था, खुद को ही लिखा था। और इसमें क्या लिखा था? Nine four one Willard Street, Galesburg, Illinois, July eighteen eighteen ninety four. Address लिखा हुआ है, July eighty eighteen eighteen ninety four date लिखा हुआ है और चार्ली को संबोधित किया गया है। देखिए क्या कहा गया है, Charlie I got to wishing that you were right. Charlie मैं आपको कामना देना चाहता हूँ, शुभकामना देना चाहता हूँ कि तुम सही थे। Then I got to believing you were right, तब मैं विश्वास करना शुरू कर दिया कि तुम सही थे। एंड चार्ली इट्स ट्रू, और चार्ली ये बात सच है। I found the third level, मैंने थर्ड लेवल पा लिया। I have been here two weeks, मैं यहाँ पर दो हफ्ते रहा हूँ। एंड राइट नाउ, और अभी भी हूँ। Down the street at the deli's someone is playing a piano, सड़क के नीचे डेली की दुकान पर कोई पियानो बजा रहा है। And they are all out on the front porch singing seeing Nellie home, और सब लोग वहाँ पर फ्रंट पोर्च भाषा में सीइंग नेली होम ऐसे टाइटल का गाना गा रहे हैं। And I am invited over for lemonade, और मुझे वहाँ पर नींबू का शरबत पीने के लिए बुलाया गया है। Come on back Charlie and Louisa, Charlie और लुइजा आप लोग आ जाओ, वापस आ जाओ, यानी कि कहाँ आ जाओ, गेल्सबर्ग इलिनोसिस, इली इलिनोइस आ जाओ। Keep looking till you find the third level, अपनी तलाश जारी रखो जब तक तुम लोग थर्ड लेवल पा ना जाओ। It's worth it believe me, ये अच्छी बात है, मेरा विश्वास करो। तो देखा और क्या लिखा था, the note is signed Sam, और इस पत्र पर जो सिग्नेचर की गई थी सैम की की गई थी, यानी सैम के द्वारा ये पत्र लिखा गया था। याद रहे ये पत्र भले ही सैम के द्वारा साइन की गई है, लेकिन ये पत्र खुद चार्ली ने लिखा है, खुद चार्ली को, ठीक है। यही चीज़ें इसको क्लियर करना है, इसी को क्लैरिफाई करना था। आगे सुनिए। At the stamp and coin store I go to, मैं स्टैम्प और कॉइन स्टोर गया, मैं वहाँ जाता हूँ। I found out that Sam bought eight hundred dollars worth of old style currency, मुझे पता लगा कि सैम ने जो है आठ आठ सौ डॉलर में पुराने ज़माने की करेंसी खरीदी खरीदी थी। याद रहे ये सब एक गप है, सैम कोई कैरेक्टर ही नहीं है और ये सब चार्ली की सोच है। That ought to set him up in a nice little hay feed and grain business.
जो पैसा उसे अच्छे से भूसा, चारा या अनाज के बिजनेस में लगा सकता था। यानी जो चार्ली कह रहा है कि सैम जो है एट हंड्रेड डॉलर्स खर्च करके पुराने ज़माने की करेंसी खरीद लिया, वो चाहता था वो जो एट हंड्रेड डॉलर्स था उन पैसों से वो भूसा, चारा या अनाज के बिजनेस में जा सकता था। <clears throat> लेकिन सैम कोई कैरेक्टर नहीं है। He always said that that's what he really wished he could do. फिर चार्ली कहता है कि जो सैम है वह हमेशा कहता था कि वास्तव में उसकी इच्छा यही करने की थी, यही बिजनेस करने की थी। कौन सा बिजनेस? भूसा, चारा या अनाज के बिजनेस को करने की थी। And he certainly can't go back to his old business, और निश्चित रूप से वह अपने पुराने बिजनेस में वापस नहीं जा सकता था। Not in Galesburg Illinois in 1894, अट्ठारह सौ चौरानवे में गैल्सबर्ग इलिनोइस नहीं जा सकता था। His old business, अपना पुराना बिजनेस। वाई, क्यों ना। Sam was my psychiatrist, Sam मेरा मनोचिकित्सक दोस्त था। और इस तरह से ये कहानी यहाँ पर समाप्त हो जाती है। THE THIRD LEVEL का तीसरा पार्ट समाप्त हो जाता है। तो स्टूडेंट्स, कैसा लगा ये वीडियो? और आप मेरे चैनल Home Education को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको क्लास 9 से लेकर CLASS-12Th तक के इंग्लिश लिटरेचर और ग्रामर के वीडियोज मिलते रहें। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।